नमस्कार दोस्तों, आई होप कि आपने कहावतों से संबंधित और हिंदी भाषा के संबंधित जो पिछले मैंने तीन वीडियो डाले हैं वो सुने होंगे। पिछले वीडियो में मैंने आपको अ स्वर से उत्पन्न होने वाली कहावतों के बारे में बताया। देन फिर सेकंड वीडियो में मैंने आपको आ, जो बड़ा आ होता है, उस आ स्वर से उत्पन्न होने वाली कहावतों के बारे में बताया और आज हम चर्चा करने वाले हैं ई वर्ण से उत्पन्न होने वाली कहावतों के बारे में। मैं वर्णमाला के अनुसार इसलिए चल रहा हूँ ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो और वीडियो को खोजने में भी आसानी हो बाद में। आइए दोस्तों शुरू करते हैं छोटी ई और बड़ी ई से उत्पन्न होने वाली कहावतों के बारे में। जैसे आपने सुना होगा कि एक नागिन उर पंख लगाई। उर मतलब होता है यहाँ पे और, ठीक है, मतलब एक तो नागिन है, ऊपर से पंख भी लगाए हैं, मतलब एक दोष के साथ दूसरे दोष उसमें जुड़ गया है। देन इसी के साथ एक होता है कि इतना खाओ जितना पचे या इतना खाए जितना पचे, मतलब सामर्थ्य को समझकर ही कार्य करना चाहिए। आपने प्रोजेक्ट ले लिया दस लाख करोड़ रुपए का और आपको एक करोड़ का प्रोजेक्ट भी हैंडल करना नहीं आता, मतलब इतना खाएं जितना पचे। इतनी सी जान गजब भर जबान। ये जो लाइन है ये बताती है कि अवस्था के हिसाब से अधिक अगर कोई बोलता है तो उसको हम ये डायलॉग पिना सकते हैं। इधर कुआ उधर खाई, मतलब दोनों तरफ जब मुसीबत हो तो हम ये वाली बात बोलते हैं कि इधर कुआ उधर खाई। इधर ना उधर यह बला किधर, मतलब विपत्ति का आना या जाना या विपत्ति का आ जाना, मतलब यात्रा पर जाते समय रास्ते में ही अगर भीषण आंधी तूफान आने लगे तो उससे कारण यह कहा जा सकता है कि यात्रा स्थगित करनी पड़ सकती है, मतलब इधर ना उधर यह बला किधर, ठीक है, इस प्रकार से इसके हम प्रयोग कर सकते हैं वाक्यों में। इसके अलावा एक और वर्ड होता है कि इन तिलों में तेल नहीं, कई बार आपने सुना होगा। तो यहाँ पर तिलों में तेल का मतलब होता है कि यहाँ से कुछ भी हासिल नहीं होने वाला है, अगर आप कितना भी उसको दबा लेंगे तो उसमें से तेल नहीं निकलेगा। इमली के पात पर बारात का डेरा, इमली के पेड़ अगर आपने देखा हो तो उसकी टहनियों पे बहुत बारीक बारीक पत्ते लगते हैं, बारीक इन द सेंस लगभग पाँच सेंटीमीटर के पत्ते होते हैं, दस सेंटीमीटर भी पूरे नहीं होते। तो पाँच सेंटीमीटर के पत्ते पे बारात का डेरा, असंभव सी बात लग रही है ना, तो इसका अर्थ भी यही निकलता है, असंभव बात कहना, इमली के पात पर बारात का डेरा। हाथ या इस हाथ दे उस हाथ ले, मतलब आ, सम्मान या लाभ देने में सम्मान या लाभ जो मिलता है वो बराबर बराबर मिलता है। आप इस हाथ जितना देंगे उस हाथ आपको उतना मिलेगा, या एक और से लाभ करके दूसरी ओर में आ, हानि में डालना, ये भी हो सकता है इसका। एक हाथ तो दे दिया और उस हाथ ले भी लिया, ठीक है, बहुत सारे अर्थ निकलते हैं इस चीज़ के।
देन बात करते हैं इस घर का बाबा आदम ही निराला है। ये कहावत ऐसे लोगों के लिए जहाँ पर जो चीज़ें सब कुछ निराले ढंग से होती है या जहाँ सब कुछ निराला हो, वहाँ पे कह सकते हैं कि भैया इस घर का तो बाबा आदम ही निराला है, ठीक है। देन एक कहावत सुनी होगी आपने कई बार, कोई बच्चा बचपन से बहुत विद्वान होता है और जैसे दस साल का बच्चा है, उठा और रामचरितमानस को उसने पढ़ना स्टार्ट किया और एंड तक उसने पढ़ डाली। तो इतना छोटी उम्र में इतना बड़ा काम करना, तो उसको हम कहते हैं कि इसके तो पेट में दाढ़ी है। क्या कहेंगे? इसके पेट में दाढ़ी है, मतलब अवस्था से अधिक काम करना या अवस्था से अधिक का होना। अब बात करते हैं बड़ी ई। बड़ी ई से शुरू होने वाली कहावतें कुछ ही हैं हमारे पास, जैसे ईंट का जवाब पत्थर से देना। ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि इसका मतलब क्या होता है, ईंट का जवाब पत्थर से देना। देन बात करते हैं ईंट की देवी मांगे प्रसाद, मतलब व्यक्ति के अनुसार आओ भगत। व्यक्ति अगर संगमरमर का होगा तो उसकी अलग आओ भगत है, लाल पत्थर का होगा तो अलग लाल, और ईंट का होगा तो अलग। तो ईंट की देवी मांगे प्रसाद, तो जैसी आपकी अवस्था होगी वैसा आपके साथ व्यवहार होगा। देन ईंट की लेनी और पत्थर की देनी, इसको पिक्चर की भाषा में कहें तो ईंट का जवाब पत्थर से देना, ठीक है, मतलब दुष्ट के साथ अधिक दुष्टता करना। लास्ट हम बात करते हैं ई, बड़े ई के शब्द में कि ईश्वर की माया कहीं धूप तो कहीं छाया, मतलब व्यक्ति के अनुसार आव भगत। इसका भी वही मतलब है कि भाग्य की गति जो है वो विचित्र होती है, ईश्वर की माया विचित्र होती है, ऐसा इसका अर्थ निकल सकता है अलग-अलग लैंग्वेज में, ठीक है। कई बार तो व्यक्ति के सेगमेंट में निकलेगा और कई बार प्रकृति के सेगमेंट में निकलेगा। तो आई होप कि आपको बड़ी ई और छोटी ई दोनों से उत्पन्न होने वाली लोकोक्तियाँ समझ में आई होगी। अगली क्लास में हम छोटा ऊ और बड़ा ऊ से उत्पन्न होने वाली लोकोक्तियों के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब तो आपने अब तक कर ही लिया होगा। धन्यवाद।